Assalamualaikum दोस्तों तो दोस्तों सौधिरब में एक सीटी से दूसरे सीटी जाने के लिए आप या तो ट्रेन का टिकेट लेते होगे या टेक्सी करते होगे या फिर बस का तो यहां पर मैं आपका बताने वाला हूँ के बस का टिकेट कैसे लेया जाता है ऑनलाइन और जहां ट्रे यह में अपर उपन करिए वो और यह यही वेबसाइट है इसको आपने इंटरफिस आजाएगा आपके पास और यहां से आप बस की ट्रेन के लावा जो है वो अर्बन ट्रांसपोर्ट लाइमोजीन यानि कि आप टैक्सी भी अरेंज कर सकते हैं इस पेशल जो एक्सप्रेस है वी आई पी एक्सप्रेस वो भी आप ले सकते हैं तो अभी हम यहां पर सिर्फ ट्रेन का टिकेट लेंगे और ट्रेन के टिकेट लेने के लिए अब इसको स्क्रॉल डाउन करूंगा मैं और यहां पर आप देख सकते हैं कि डिपार्चर फ्रॉम का ऑप्शन है यानि कि आपको किस सिटी से जाना है उस सिटी का नाम यहां पर एंटर कर लेंगे अब यहां पर आपने मक्का मदीना य यहां पर आप एंटर कर लेंगे और उसके नीचे है वन वे राउंट ट्रिब और मडिपल ट्रिप यानि कर आपने एक तफ़वा कर ट्रिक अया आ आने जाने का लेना याने अ एक शहर में पिर दूसरे भी शहर में जाना है और फिर वापिस भी आना है इस तरह भी लावा छोड़ देंगे अगर आपकी फैमिली है ज्यादा लोग है तो यहां से आप चेंज कर सकते हैं और ज्यादा टिकेट ले सकते हैं तो अभी एके टिकेट है तो वन एडल पर ही रखेंगे इसको और उसके बाद नीचे है सर्च का बटन तो इस सर्च के बटन पर हम किलि अब इसको स्क्रॉल डाउन कर लेंगे हम नीचे और यह देख लेंगे कि एक दिन में कितनी जो बसे हैं वो जा रही है अब यहां पर आप देख सकते हैं कि 24 तारिक की मैंने सलग की है और बसे यहां पर टाइम आपको देखने को मिल जाएगा और आवर्स भी देखने को मिल हों 15 बजे की यानि के 3 बजे की तो इसको सेलेक कैसे करते हैं तो यहां पर 72 रियाल पर हम किलिक कर देंगे तो जैसे ही यहां पर किलिक करेंगे तो एक विंडो ओपन होगी अब यहां पर डिटेल है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि आहसे से रियाज जाना है और यह सकते हैं اور इसके बाद हमें बुक करना है तो ये बुक का बटन देखने को मिलेगा तो इस बुक के बटन पर हम क्लिक कर देंगे तो बुक के बटन पर क्लिक करने के साथ ही आप हमारे पास नेक्स पेज चोपिन हो जाएगा सबसे पहले तो अपको डिटेल मिल जाएगी और इसके बाद नीचे हमें पैसेंजर इंफॉर्मेशन दालना है यानिकि जिसको जाना है उसकी इंफॉर्मेशन दालनी है तो यहां पर पैसंजर टाइप है न्यू पैसंजर तो इसको ऐसे ही रने देंगे इसके नीचे है नेम है तो यहाँ पर आफर्स नेम, मिडल नेम और फैमिली नेम यहाँ पर अपना लिख लेंगे और उसके बाद नीचे आएगा आप्शन आईडी टाइप का तो इसके पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप पासपोर्ट भी सेलेक कर सकते हो और अगर आपके पस अकामा है तो अकामा भी सेलेक कर सकते हो जैसे कि मेरे पस अकामा है तो मैं यहाँ पर अकामा सेलेक कर लूँगा और उसके बाद नीचे आप्शन आजाएगा आईडी नमबर का तो यहां पर हम अपना हाकामा नमबर एंटर कर लेंगे और उसके बाद है वरिजन नमबर यानि कि अकामे पर कितनी हैं या कि कौन सा अकामा है आपका तो मेरा साथमा आकामा है तो आई यहां पर seven select कर लोँगा और उसके नीचे option है नेशनलिटी का तो यहाँ से आप अपनी nationality को select कर लोगे और इसके बाद नीचे आजाएगा gender का option तो यहाँ से आप gender select कर लो male ओ female और उसके बाद नीचे है date of birth तो जो आपके अकामे पर date of birth है वो यहाँ पर date of birth enter कर लेना और इसको scroll down कर लेंगे और अब आजाएगा contact information का option यहाँ पर हमें information देनी है अपने contact number देना है तो mobile number है यहाँ पर आप अपना सौधियरप का mobile number एंटर कर लोगे और उसके बाद है नीचे email address का option तो email address आपको यहाँ पर एंटर करना होगा और उसके बाद दुबारा email address confirmation का option है तो वह email address दुबारा आपने एंटर करनी है और उसके बाद है security code का option तो आप यहाँ पर देख सकते हैं के 6666666 यह मेरा code है तो आपके पास दूसरा code आ रहा होगा यहाँ पर हमेशा नया code आता है तो यह security code आपने इस box में एंटर करना है और उसके बाद आपने continue का नीचे बटन देखने को मिलेगा तो इस continue के बटन पर आप click कर दोगे तो अब आपके पास यहाँ पे नया page open हो जाएगा तो हमारी ticket जो है वो book हो चुकी है अब हमें यहाँ पर scroll down करना है और आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी जो ticket है वो book हो चुकी है ID नमर देखने को मिलेगा ticket नमर देखने को मिल जाएगा आपको और नाम भी देखने को मिल जाएगा पूरी detail और उसके बाद बस हमें इसकी payment करनी है तो इसके बाद नीचे आप देख सकते हैं कि I agree का check है इसके उपर click कर देंगे और इसके बाद continue का button है तो इस continue के button पर हम click करेंगे तो जैसे ही continue के button पर click करेंगे तो मेरे पास यह नया page open हो जाएगा अब हमें payment करनी है तो यहाँ पर दो तरीके हैं payment करने के तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि payment के एक तरीका तो है सद्दाद से payment कर सकते हैं दूसरा है मादा कार्ड, वीजा कार्ड, मास्टर कार्ड तो सद्दाद का मतलब है कि आप ATM में जाकर सद्दाद से भी आप payment कर सकते हो अब यहाँ पर मेरे पास ATM card है तो मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ ATM card से कैसे payment करते हैं तो यहाँ पर अब हम credit card और end mother card जो option है इसके उपर हम click कर देंगे तो जैसे ही हम इसके उपर click करेंगे तो अब हमारे पास new page open हो जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं के दो हमारे पास option है यानि के credit card debit card है वो भी आप use कर सकते हो और union pay secure pay यह जो card है यह भी use कर सकते हो तो हमारे पास credit card है debit card है मादा card है जो भी आपके पास card है ATM card वो यहाँ पर आपने यूज़ करना है तो इसके उपर आपने CLICK कर लेना है और इसके बाद नीचे आपके पास इप्शन OPEN हो जाएंगे यहां पर आप अपना card number एंटर करोगे और इसके बाद आपके पास option है expiry month का तो यहां पर आप expiry month एंटर करोगे इसके बाद expiry year card की तो card की expiry year डाल दोगे और इसके नीचे card holder name जो भी नाम है card holder का जिसका भी आप use कर रहे हो किसी और का या अपना use कर रहे हो तो यहाँ पर आप name लिख दोगे उसका और इसके बाद है security code का option तो यहाँ पर आपने security code जो card के पीछे तीन digits होते हैं वो यहाँ पर enter करने हैं और इसके बाद आपने नीचे pay now के button पर click कर देना है तो जैसे ही pay now के button पर आप click करोगे तो आपके mobile number पर OTP code आएगा और यह page open हो जाएगा और यहाँ पर आपने OTP code enter करना है तो उपर आपको detail भी देखने को मिल जाएगी आपकी और जो OTP code है वो यहाँ पर आप enter कर दोगे OTP code enter करने के बाद बस इसको submit के button पर click करना है जैसे ही आप submit के button पर click करोगे तो आपकी जो payment है वो हो जाएगी और यहाँ पर आपकी 72 real की payment हो चुकी ticket की और ticket को की जानिब से के ticket book हो चुकी है ticket की payment हो चुकी है अब इसके बाद आप अपने mobile में इसको ticket को save करना है तो यहाँ पर PDF का option देखने को मिलेगा तो इस PDF के button पर click करोगे और इसकी पर PDF बना रोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने click किया है तो यह ticket हमारे सामने आ चुका है तो आपने इसको प्रिंट करना हो तो प्रिंट कर लो वैसे प्रिंट करने की कोई भी जरूरत नहीं है आप अपने mobile में ही इसको रखो और जब आप बस से शेशन जाएंगे से अपको की तो आपने इसी ticket को अपने mobile आप जरूर कर देना